Outstanding का मतलब होता है ड्यू बट not paid और एक्सपेंस का मतलब तो एक्सपेंस है ही। ठीक है, अब देखो, ये वाले जो एक्सपेंस है वो कहाँ कहाँ आते हैं? मुझे पता है outstanding it is a liability it is an liability और अगर ये लाइबिलिटी है बच्चे तो ये कहाँ आनी चाहिए? बैलेंस शीट की लाइबिलिटी साइड किस नाम से आएगी? आउटस्टैंडिंग जो भी होगा आउटस्टैंडिंग सैलरी होगा तो आउटस्टैंडिंग सैलरी आउटस्टैंडिंग वेजेस होगा तो आउटस्टैंडिंग वेजेस बात खत्म। चलो, अगला सैलरी जितने की भी है सैलरी जितने की भी है, उसी में बेटा एड ऑन हो जाएगा। उसी में बेटा क्या हो जाएगा? एड ऑन हो जाएगा तो एड ऑन होकर जो भी आंसर आएगा वो आएगा। जैसे मुझे बताया कि सैलरी थी ना बारह हज़ार की थी, ठीक है सैलरी और एक और एडजस्टमेंट में लिखा हुआ था आउटस्टैंडिंग सैलरी आठ हज़ार। तो मैं क्या करूँगा, दोनों को प्लस करके ही लिखूँगा कहाँ पर? पीएनएल में। लेकिन जब हम बैलेंस शीट बना रहे होंगे तो बैलेंस शीट में सिर्फ़ लाइबिलिटी साइड लिखेंगे, किसको? आउटस्टैंडिंग सैलरी को। क्लियर है इतनी सी बात? ठीक है क्लियर है बॉस चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे लिखा हुआ है प्रीपेड और अनएक्सपायर एक्सपेंसेस प्रीपेड का मतलब होता है पेड इन एडवांस ठीक है, जो भी पेड इन एडवांस तो नेक्स्ट ईयर के लिए होते हैं। अगर नेक्स्ट ईयर के लिए हमने आज ही भर दिया तो वो मेरी क्या बन जाती है बच्चे? एसेट वो मेरी क्या बन जाती है? एसेट बन जाती है। और अगर वो मेरी एसेट बन चुकी है तो वो मेरी कहाँ आएगी? बैलेंस शीट में। कहाँ आएगी बच्चे? बैलेंस शीट में आएगी कहाँ पर? एसेट साइड में। ठीक है, और नाम आएगा वही प्रीपेड जो भी है। ज़्यादातर प्रीपेड इंश्योरेंस ही होता है तो हम प्रीपेड इंश्योरेंस ही लिख दिया मैंने। ठीक है, ज़्यादातर जितने भी क्वेश्चन आएँगे, ज़्यादातर प्रीपेड इंश्योरेंस के नाम से ही आएँगे। चलो तो इंश्योरेंस थी बारह हज़ार रुपए की। क्वेश्चन ने बोला, उसमें से प्रीपेड इंश्योरेंस कितने रुपए की है? दो हज़ार की। तो मैं क्या कर दूँगा? डिडक्ट कर दूँगा और लिख के कहूँ कितना? दस हज़ार। ये सारी ट्रीटमेंट कहाँ आएगी? पीएनएल में। क्योंकि पीएनएल में आता है खर्चा टोटल, चाहे दिया हो चाहे ना दिया हो, लेकिन लिखेंगे। ठीक है, चाहे नहीं दिए तो मतलब आउटस्टैंडिंग प्लस कर देंगे। अगले साल का दे दिया तो माइनस कर देंगे। Because PNL में सारी करंट ईयर का एक्सपेंसेस आते हैं। किसके एक्सपेंस आते हैं? करंट ईयर के। अगर नहीं दिए तो जोड़ दो, ज़्यादा दे दिए तो हटा दो। That's clear हाँ आगे बढ़ सकते हैं। ठीक है, जो बच्चे पहली बार कर रहे हैं, देखो कुछ बच्चों ने पहले कर रखा है तो उनको छोड़ो। जिन बच्चे पहली बार कर रहे हैं, सर रोहित पहली बार कर रहा है मेरे हिसाब से, और ये जो ऑनलाइन वाला बच्चा यश पहली बार कर रहा है, और बताओ और कौन पहली बार कर रहा है? चलो बाकी सबको तो आता ही, चलो होशियार बच्चे बैठे। अगला ये कर रखा है पहले तुम लोगों ने कि नहीं? Outstanding income, accrued income, due but not receive, आने हैं बट आए नहीं है, आने हैं बट आए नहीं है। अगर आने और आए नहीं है तो इसका मतलब आएँगे तो सही। और इनकम किसकी है? इस साल की। इनकम किसकी है? इस साल की। और इस साल की है तो ऐड करेंगे, इस साल की है तो ऐड करेंगे, तो हमें क्या करना पड़ेगा? पीएनएल में ऐड करेंगे। फॉर एग्जाम्पल कमीशन है बारह हजार रुपए की और अक्रूड कमीशन थी अठारह हजार रुपए की, तो अभी ये आई नहीं है लेकिन फिर भी हमें ऐड ऑन करके दिखानी पड़ेगी तीस हजार रुपए की।
और आनी है, इसका मतलब रोकड़ा कहीं से आना है तो एसेट हुआ कि लाइबिलिटी हुआ? एसेट हुआ। रोकड़ा कहीं देना होता है तो क्या होता है? लाइबिलिटी। ये तो मिलने हैं और मिलेंगे तो एसेट है बच्चे, और एसेट है तो लिख देंगे सीधा बैलेंस शीट में एसेट साइड। क्लियर है बॉस? यहाँ तक की सभी बातें क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। क्या हम इनकम रिसीव कर चुके हैं? क्या इनकम रिसीव इन एडवांस? जैसे मैंने तुमसे मार्च की फीस ले ली, अब ये मेरे ऊपर लायबिलिटी है। क्यों? क्योंकि जब तक मार्च का महीना खत्म नहीं हुआ, जब तक तुम में से कोई बच्चा आगे बोल सकता सर पढ़ा दो, और हमें पढ़ाना पड़ेगा क्योंकि हमने मार्च की फीस ले ली। तो ये जब तक मेरे लिए क्या है? लायबिलिटी। जैसे ही इकतीस मार्च खत्म, वैसे ही वो लायबिलिटी भी खत्म। लेकिन जब तक वो हुई नहीं, जब तक मेरे लिए तो क्या रहेगी? लायबिलिटी। कोई भी पैसा आपने किसी भी कस्टमर से एडवांस पकड़ लिया तो वो आपके लिए लायबिलिटी है, जब तक आपने उसकी या तो सर्विस नहीं दे दी या तो आपने उसको सामान नहीं बेच दिया। फॉर एग्जाम्पल किसी का मेरे पास दो लाख रुपए का कंसाइनमेंट आया कि हाँ मैं दो लाख रुपए के गुड ट्रांसफर कर दूं, तो मैं बोलूंगा ऐसा कौन है भाई तू, मुझे तो नहीं पता, मैं ना बना रहा। तो वो कहता चलो ठीक है सर, मैं आपको बीस हजार रुपए एडवांस देता हूँ और आप मेरे को दे देना दो लाख का सामान, और बाकी rest of the payment which is one lakh eighty thousand I will give you at at a time of delivery. Okay, clear है बात? तो इसका मतलब जो बीस हजार रुपए है, बीस हजार रुपए मेरे लाइबिलिटी है, कब तक? जब तक मैं उसका सामान उसको ट्रांसमिट ना करवा दूं, डिलीवर ना करवा दूं, जब तक मेरे लिए क्या है वो लाइबिलिटी। जैसे सिनेरियो देखते हैं, मान लो मेरे पास पच्चीस मार्च को एक ऑर्डर आया, क्या मेरे पास ऑर्डर आया पच्चीस मार्च को, वही वाला ऑर्डर बीस हजार वाला, तो मैंने बीस हजार पकड़ लिया उस बंदे के, लेकिन मुझे देने वो पांच अप्रैल को सामान है, कब देना है वो? तो ये जो ईयर है, इस ईयर के लिए तो ये क्या हो गया, एडवांस हो गया ना, और एडवांस कहाँ डालना पड़ेगा? लायबिलिटी को, कि इसको कमाने के लिए तो मैंने पैसा सामान दिया ही नहीं उसको, तो इसलिए क्या रहेगा मेरे लिए? एडवांस। और एडवांस हमेशा क्या होगा? लायबिलिटी। कोई भी इनकम जो हमने एडवांस में पकड़ ली वो मेरे लिए लायबिलिटी होगी। कोई भी एक्सपेंडिचर जो मैंने एडवांस में दे दिया वो मेरे लिए एसेट। देना अगले साल था, दे आज दिया तो एसेट। यहाँ देना मिलना कल था, ले आज लिया तो लायबिलिटी। क्लियर है बॉस? चलिए, तो कमीशन माइनस कर देंगे एडवांस कमीशन, तो बचा कितना? दस हजार। बचा कितना? दस हजार। बात क्लियर हो गई यहाँ तक? समझ आ गई यहाँ तक की बात है? ये पहली बार सीख रहे सब मेरे ख्याल से। चलो अगला करते हैं, धीरे धीरे करेंगे। ये डेप्रिसिएशन मैं करवा चुका था last year, last last time. तो डेप्रिसिएशन क्या होता है? एक्सपेंस होता है, और एक तरीके का लॉस भी है। मान लो बिल्डिंग, मान लो बिल्डिंग कितने की है? बीस लाख रुपए की। मान लो कितने की बिल्डिंग है? बीस लाख रुपए की। उसका दस परसेंट का क्या है?
दस परसेंट का डेप्रिसिएशन है। उसको दस परसेंट का क्या है? डेप्रिसिएशन है। तो पीएनएल में से लिखेंगे कितना? इसका दस परसेंट निकालेंगे, कितना आ गया? दो लाख। तो टू डेप्रिसिएशन दो लाख। बात समझ आ गई? आगे बैलेंस शीट में एसेट साइड में लिखेंगे building minus building minus depreciation अठारह लाख बच गए। क्योंकि यहाँ दिखाते हैं एक्चुअल एसेट की वैल्यू क्या दिखाते हैं यहाँ पर? एक्चुअल एसेट की वैल्यू तो बिल्डिंग थी बीस लाख की माइनस कर दिया दो लाख तो बचा क्या? अठारह lakh. Is it clear to all clear है? पहले यहाँ तक का नोट कर लो फटाफट से। देखो, एक बार दोबारा समझा देता हूँ बैड डेप्ट क्या होते हैं? बैड डेप्ट का मतलब होता है वो DEBTOR जो मुझे पैसा देने से आखिरी में मना कर देंगे, मुझे पैसा नहीं देंगे। ठीक है? तो अगर वो मेरे ट्रायल बैलेंस में है बेटा तो तो उसको मैं बोलता हूँ ओल्ड बैड डेप्ट क्या बोलता हूँ मैं उसको? ओल्ड बैड डेप्ट कोई भी आइटम जो आपके ट्रायल बैलेंस में होते हैं, वो सिर्फ़ एक ही जगह आएगी तो ये सिर्फ़ एक ही जगह आएँगे जो टू पी एन एल ठीक है? टू में आएँगे टू बैड डेप्ट खर्चा होते हैं लॉस होते हैं तो टू में ही आते हैं। क्लियर हो गया। लेकिन अगर गलती से बैड डेप्ट आपको आपको मिल गया दस मिनट में, और एडजस्टमेंट में बोलते हैं उसको फर्दर बैड डेप्ट क्या बोलते हैं एडजस्टमेंट में उसको? Further bad debt further bad debt का मतलब है वो दोबारा एडजस्टमेंट में तो दो जगह आने चाहिए तो एक जगह तो आएगा पीएनएल में टू बैड डेप्ट के नाम से। सेम चीज़ है ठीक है? टू बैड डेप्ट पीएनएल में डेबिट साइड आ जाएगा बच्चे, ठीक है? अगला, एक बार आएगा बैलेंस शीट में DEBTOR माइनस बैड डेप्ट जो भी हमारे DEBTOR होंगे, मान लो दो लाख के DEBTOR है, मान लो हमने दो हज़ार का बनाया क्या? बैड डेप्ट तो आंसर आएगा one nine eight triple zero. Clear हो गया बॉस यहाँ तक? ये पक्का आएगा पेपर में बैड डेप्ट सबसे बढ़िया, बड़ा विलेन है ये बैड डेप्ट क्लियर हो गया? चलो नेक्स्ट करते हैं। अब धीरे धीरे और आगे बढ़ेंगे सिनेरियो को आगे पहुंचाते हुए थोड़ा थोड़ा शुरू करते हैं। देखो, जैसे provision for doubtful डेप्ट अब आगे बेटा provision की बारी। किसकी बारी है? provision ये तो बैड डेप्ट था, ठीक है? ये क्या है? provision केस नंबर वन मान लो आपको दे रखा है क्या? ट्रायल बैलेंस में DEBTOR दे रखा है दो लाख बीस हज़ार के। बैड डेप्ट ट्रायल बैलेंस में ही दे रखी है। और अगर ट्रायल बैलेंस में दे रखे तो उसको क्या बोलोगे?
ओल्ड
ओल्ड कितने रुपए की है? बीस हज़ार के है। क्वेश्चन ने बोला एडजस्टमेंट बताओ ten percent provision for doubtful debt pro का मतलब provision डी का मतलब डाउटफुल डी का मतलब डेप्ट ओके इसकी शॉर्ट फॉर्म है। पी आर डी डी ठीक है, समझ गए? तो मैंने लिखनी शॉर्ट फॉर्म लेकिन आगे पूछो। अब देखो पीएनएल में, आपको भी पता है पीएनएल में टू बैड डेप्ट आता है ओल्ड वाला, अभी पीछे करा था। टू बैड डेप्ट आता है ओल्ड वाला इधर। एक न्यू provision निकलेगा। न्यू provision कैसा निकालोगे? दस परसेंट। किसका? दो लाख बीस हज़ार का दस परसेंट कितना आएगा बेटा?
बाय
बाईस हज़ार। कितना आएगा? बाईस हज़ार। तो टू न्यू provision आ गया बाईस हज़ार। बैलेंस शीट में क्या करेंगे? जितने का भी था DEBTOR कितने का था? दो लाख बीस हज़ार। न्यू provision कितने का था? बाईस हज़ार। वो माइनस करेंगे, लिख देंगे जो भी आ रहा है one nine eight triple zero जो भी आ रहा है वो लिख देंगे। यहाँ तक का सिनेरियो समझ आ गया, ये पूरा पहला है।
यहाँ से यहाँ तक का पहला केस है। Case number one trial balance question है ये। ट्रायल बैलेंस में DEBTOR दो लाख बाईस, दो लाख बीस हज़ार ट्रायल बैलेंस में बैड डेट बीस हज़ार एडजस्टमेंट में दस percent provision for doubtful debt सबसे पहले हमने क्या करा? पीएनएल में लिखा to bad debt to new provision bad debt तो सेम लिख दिया और न्यू provision क्या कर दिया? दो लाख बीस हज़ार, दो लाख बीस हज़ार का निकाल दिया, बाईस हज़ार रुपये हो गया। बैलेंस शीट में क्या करना है? DEBTOR minus new provision debtor कितने के थे बेटा? दो लाख बीस हज़ार के माइनस करेंगे न्यू provision न्यू provision कितना? दस परसेंट है बेटा, बाईस हज़ार हो गया। आंसर कितना आ गया? One nine eight triple zero आ गया। क्लैरिटी है? समझ आ गया? उतार लो बेटा।